नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। शुक्रवार के दिन इलायची और लौंग इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। आज हम बात करेंगे लौंग और इलायची की। लौंग जो तंत्र क्रियाओं में प्रयोग होता है और इलायची जो माँ लक्ष्मी जी को खींचती है, आकर्षित करता है, उनको बुलाती है। तो आज हम आपको खास प्रयोग बताएँगे। वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। ये वीडियो पूरी तरह से ज्योतिष पर आधारित है। जब माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएं तो चाहत हमारी छोटी पड़ जाती है, खुशियाँ ज़्यादा मिल जाती है, जितना चाहते हैं उससे कहीं ज़्यादा। और अगर प्रसन्न ना हो तो फिर घोर दरिद्रता का सामना भी करना पड़ता है। कई बार हम छोटे-छोटे प्रयोग से माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर लेते हैं, अपना भाग्योदय खुद ही कर लेते हैं। अब ऐसा नहीं है कि कोई भी व्यक्ति राजयोग लेकर पैदा हुआ और कोई दुर्योग लेकर। हर किसी के कुंडली में राजयोग दुर्योग दोनों ही होते हैं। समय को पहचानिए, क्योंकि राजयोग आपका चल रहा है, आपको पता नहीं है। लेकिन आपने देखा होगा कि कुछ समय ऐसा होता है जो भी आप काम करते हैं बहुत अच्छे से होते हैं। इसका मतलब है कि आपका अच्छा वक्त है, तो उस समय को पहचान कर आपको खूब मेहनत करना चाहिए ताकि आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करें। और जब समय गड़बड़ चले तब विपरीत धारा में नहीं जाएं, बल्कि सिंपल तरीके से लाइफ को आगे बढ़ाएं, बस चलें। दौड़ने की ज़्यादा उछल कूद करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे कहने का मतलब आप समझ ही रहे होंगे। जब समय गड़बड़ हो तो शांत हो जाइए, स्थिर हो जाइए, और जब लगे कि सब कुछ ठीक हो रहा तब एक बार फिर से प्रयास करें। क्योंकि आज हमने टॉपिक रखा है इलायची और लौंग की। हर घर में होते हैं ये, और इलायची के प्रयोग से आप अपने शुक्र ग्रह को मजबूत कर सकते हैं। तो शुक्रवार के दिन खास तौर पर माता लक्ष्मी का दिन है, और इस दिन जो हरी इलायची है इसका प्रयोग करने से आपका शुक्र को बल मिलता है। और शुक्र जब मजबूत होते हैं तो व्यक्ति को सुख सुविधा देते हैं, ऐश्वर्य देते हैं, सुख संपन्नता देते हैं, भोग विलासता बढ़ाते हैं। यानी आप अच्छे से खाएंगे पिएंगे, अच्छे से कपड़े पहनेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। तो शुक्र को बेहतर करने के लिए घो छोटे से छोटे उपाय किए जाते हैं, जैसे कि आप एक थोड़ा सा पानी ले लें और उसमें आप इलायची और लौंग के दाने, यानी दो तीन इलायची के दाने डाल दें और दो लौंग डाल दें और फिर उसे गर्म कर लें, थोड़ा सा गुनगुना करके। आप नहाने के पानी में चाहें तो डालकर नहाएं तो शुक्र ग्रह मजबूत होता है, माता लक्ष्मी कृपा बरसती है और पवित्रता बढ़ती है। आप उसे किसी भी शीशी या फिर बोतल में रख लें और फिर प्रत्येक दिन नहाने के पानी में दो ढक्कन डालकर नहाएं तो पवित्रता बढ़ता है, शुक्र ग्रह बेहतर होता है। तो ये थी कुछ सिंपल से प्रयोग। लेकिन कई बार क्या होता है कि नौकरी शिक्षा में आप तरक्की नहीं कर पाते, तब इलायची का एक छोटा सा प्रयोग जरूर करें। देखिए, छोटी इलायची अगर आप चाहते शिक्षा खूब सफलता पाएँ इसमें, तो छोटी इलायची और मिश्री के बतासे आपके आसपास जो भी हैं, तो छोटी इलायची के कुछ दाने निकाल कर बतासा वगैरह ले लें और इसको लेकर किसी पीपल के नीचे आप किसी भी शुक्रवार के दिन रख दें। शुक्रवार के दिन बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि ये माता लक्ष्मी जी का दिन है।
तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अपनी पढ़ाई की कामना के लिए यानी कि वहाँ पर प्रार्थना करें और पीछे मुड़कर मत देखें। यह प्रयोग करने से शिक्षा में बाधाएँ जो होती है समाप्त होती है। वैसे तो जीवन में अगर आपका विवाह नहीं हो पा रहा तो विवाह के लिए भी एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। किसी भी शुक्रवार के दिन आप दो हरी इलायची, दो लौंग, छोटी थोड़ी सी मीठी बतासे और सफ़ेद जैसे कि मिस्त्री वगैरह ले लें और आप किसी पवित्र नदी में ले जाकर आप बहते हुए जल में प्रवाह प्रवाह कर दें या फिर तालाब में बहा सकते हैं। अब किसी पत्ते के सहारे आप दोनों पर यानी नदी के पास जाएँ और इनमें ये वस्तुएँ रखकर आप वहाँ बहा दें और एक दीपक जला दें। बहते हुए जल में जब बहे तो अपनी प्रार्थना ज़रूर करें, आपका शुक्र भी मज़बूत होगा और माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी और जीवन में सुख बढ़ेगा। शीघ्र विवाह की योग्य हो, इसके लिए आपको क्या करें? प्रार्थना करें माता लक्ष्मी जी से। या फिर आपके पास बहती नदी नहीं है, तालाब नहीं है तो मंदिर में भी रखकर आ जाइएगा। कई बार पति पत्नी के प्रेम खो जाते हैं, आपस में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, तब क्या करेंगे? आप शुक्रवार के दिन दो लौंग और दो इलायची माता लक्ष्मी के चरणों के पास अर्पित कर दें और दूसरे दिन सुबह सूर्योदय से पहले एक लौंग एक इलायची आप खा लें, यानी कि पुरुष, और एक इलायची एक लौंग यानी कि आपकी पत्नी खा लें, तो आपस में प्रेम बढ़ता है, जीवन में सुख सुविधाएँ बढ़ती है। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी की जब पूजा आराधना करें तो आप एक दीपक जला लें और फिर आप अपने दाहिने हाथ में दो लौंग दो इलायची रख लें और माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए इस लौंग इलायची को दीपक में डाल दें। जब दीपक बुझ जाए तो इस लौंग और इलायची को उठाकर अपनी तिजोरी में रख दें, यानी जहाँ धन रखते हैं, धन के खजाने में। इतना धन आएगा कि संभाल नहीं पाओगे, धन संपत्ति में इजाफा होगा, पैसों की आमदनी बढ़ जाएगी। तो पैसे की आमदनी के बढ़ाने के लिए लौंग का आप यानी प्रयोग जरूर करें शुक्रवार के दिन, या फिर आप चाहें तो एक छोटा सा प्रयोग और करें। आपको धन संपत्ति व्यापार में वृद्धि के लिए आप लौंग और इलायची माता लक्ष्मी के चरणों के पास रखें और फिर इसे उठाकर अपने व्यापार स्थल पर रख दे, धन के स्थान पर रख दे, जहां तिजोरी खजाने रखते वहां पर रख दे, तो आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, व्यापार में वृद्धि होगी और पैसे बढ़ेंगे। या फिर शत्रुओं से मुक्ति चाहते हैं तो लौंग के और इलायची ले लें आप, और आप किसी चौरा चौराहे पर चले जाएँ और पाँच पाँच इलायची पाँच लौंग आप लेकर जाएं और शत्रुओं का नाम लेकर और अपनी मन या फिर अपनी कोई विशेष मनोकामना तो उस मनोकामना को नाम लेकर चारों दिशाओं में एक लौंग एक इलायची फेंक दे और अंतिम जो एक लौंग इलायची बची है उसे आसमान की तरफ फेंक के अपनी मनोकामना बोलते पीछे अभी मुड़ कर ना देखा और सीधे चले आए तो आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। तो दोस्तों लौंग और इलायची का ये प्रयोग जरूर करें शुक्रवार के दिन, इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। तो दोस्तों कमेंट में लिखे जय माँ लक्ष्मी, साथ ही वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।